Welcome students, मैं dr Ritu Mathur आज आपके साथ theories of transition and coordination compounds chapter का नेक्स्ट सिक्स्थ पार्ट डिस्कस करूँगी। और आज के लेक्चर में हम स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्सेस यानी कि वर्गाकार समतलीय संकुलों के रेफरेंस में संयोजकता बंध सिद्धांत और बॉन्डिंग डिस्कस करेंगे। तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्सेस क्या होते हैं। इसमें जो ज्योमेट्री है वो वर्गाकार समतलीय है, यानी एक वर्ग के मध्य में मेटल और वर्ग के चारों कोनों पर अगर चार लीगेंड्स उपस्थित हों तो ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री है और इस स्थिति में मेटल की समन्वय संख्या चार होती है। यहाँ जो संकरण है वो डी एस पी टू होगा, यानी एक डी कक्षक, एक एस कक्षक और दो पी कक्षक संकरण के काम में आएँगे। तो यहाँ हम कुछ एग्जाम्पल्स के साथ इस बॉन्डिंग को समझेंगे। तो पहला एग्जाम्पल जो है वो दिया गया है यहाँ निकल का साइनाइड कॉम्प्लेक्स, जिसमें कि चार cyano ligands, C N negative ligands nickel के साथ लगे हुए हैं। तो N I C N four और पूरे कॉम्प्लेक्स पर माइनस टू चार्ज है। इसकी सबसे पहले निकल की ऑक्सीकरण अवस्था हमें निकालनी है। तो निकल, अ, के लिए हमने एक्स यूज किया है ऑक्सीकरण अवस्था के लिए, तो X plus four into minus one, क्योंकि साइनाइड लिगेंड के, अ, ऊपर चार्ज माइनस वन होता है, is equal to minus two, और ये माइनस टू है जो इस कॉम्प्लेक्स का ओवरऑल चार्ज है। तो इस तरह से एक्स यानी निकल की ऑक्सीकरण अवस्था आई प्लस टू। निकल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिए आप, three D eight four S two है, तो निकल प्लस टू का मतलब दो इलेक्ट्रॉन्स फोर एस से निकल जाएँगे, सिर्फ थ्री डी एट रह जाएगा। और ये जो बॉक्स है इसमें आपको ये अच्छे से शो किया है। सबसे पहले निकल का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखा है और उसके बाद निकल प्लस टू का ऑक्सीकरण, अ, अवस्था के आधार पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखा है। अब आपको ये ज्ञात है कि जो साइनाइड लीगेंड है वो एक प्रबल लीगेंड है। आप जब इन बॉक्सेस को देखते हैं तो निकल प्लस टू के केस में आप देखिए कि यहाँ जो थ्री डी ऑर्बिटल्स हैं वो सभी भरे हुए हैं, तो इसलिए अभी राइट now इस स्थिति में हमें एक भी डी कक्षक खाली नहीं मिल रहा, तो हमें ये लगना चाहिए कि संकरण एस पी थ्री आए, क्योंकि एक एस कक्षक खाली है और तीन पी कक्षक खाली हैं। लेकिन होता क्या है कि जो साइनाइड है वो लिगेंड कैसा है, प्रबल लिगेंड है। प्रबल लिगेंड होने से वो इलेक्ट्रॉन्स का युग्मन कर सकता है और जब उसका युग्मन हो जाता है तो निकल प्लस टू में जो आपको आठ इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं जो कि पांच कक्षकों में हैं, वो चार कक्षकों में ही अरेंज हो जाएँगे युग्मित होकर के, और इस तरह से एक डी कक्षक आपको थ्री डी में से खाली मिल जाएगा और फोर एस और फोर पी ऑर्बिटल्स ऑलरेडी वेकेंट हैं, इसलिए संकरण कैसा हो जाएगा, डी एस पी टू, और ये जो चार खाली, अ, ऑर्बिटल्स हुए इनमें चार लिगेंड्स जो हैं वो अपने अपने lone pair of electron donate करके उपसहसंयोजक बंध बना लेंगे। तो इनिशियली थ्री डी में एक भी डी कक्षक खाली नहीं था, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स के युग्मन से वो आठ इलेक्ट्रॉन्स केवल चार ही कक्षकों के अंदर अरेंज हो गए और एक डी कक्षक खाली कर दिया। तो यही कंसेप्ट स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्सेस में आगे के भी एग्जाम्पल्स में चलेगा। तो अदरवाइज क्या होता, अगर ये लिगेंड वीक होता, साइनाइड के बजाय कोई वीक लिगेंड होता तो ये युग्मन संभव नहीं होता। इन दैट केस आपका संकरण क्या आता, एस पी थ्री, यानी वो केस किसका हो जाता, टेट्राहेड्रल के लिए। अब आप देखिए ये जो कॉम्प्लेक्स है इसमें संकरण हो गया D S P two, geometry हो गई वर्गाकार समतलीय या स्क्वायर प्लेनर, और आप देख रहे हैं कि इस कॉम्प्लेक्स में सभी इलेक्ट्रॉन्स युग्मित हैं, इसलिए ये कॉम्प्लेक्स प्रतिचुंबकीय होगा। Number of unpaired electron zero आएंगे। आप इस कॉम्प्लेक्स का चुंबकीय आघूर्ण निकालिए और चुंबकीय आघूर्ण म्यू की वैल्यू से आप number of unpaired electrons calculate कर सकते हैं, जो कि ज़ीरो आएगा। अब हम बात करते हैं सेकेंड कॉम्प्लेक्स की। ये हमने प्लैटिनम का लिया है, लगभग उसी तरह से इसको भी एक्सप्लेन करेंगे। प्लैटिनम का भी साइनाइड वाला कॉम्प्लेक्स है, तो मोर और लेस उसका डिस्क्रिप्शन बिल्कुल वैसा आएगा। बस इतना है कि जो प्लेटिनम है वो फाइव डी सीरीज का मेंबर है। प्लैटिनम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है five D nine six S one. सबसे पहले हम इस कॉम्प्लेक्स में प्लैटिनम की ऑक्सीकरण अवस्था निकाल लेते हैं। वो होगी X plus four into minus one. Again आपको समझ आ रहा है कि चार साइनाइड लिगेंड्स हैं और हर एक लिगेंड के ऊपर माइनस वन चार्ज है, और ये किसके बराबर होगा, जो भी इस कॉम्प्लेक्स का ओवरऑल चार्ज है जो कि माइनस टू है। तो प्लेटिनम जो है वो प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में है। अब आप यहाँ देखिए प्लैटिनम में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखा है five D nine six S one. दो इलेक्ट्रॉन्स अगर इसमें से निकल जाते हैं क्योंकि ये प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में है, तो हमारा विन्यास रह जाता है five D eight six S zero. अब आप देख लीजिए बिल्कुल इससे पहले वाले एग्जाम्पल की तरह आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि प्लैटिनम के अंदर इनिशियली आप इन बॉक्सेस में देखिए फाइव डी में नाइन इलेक्ट्रॉन्स लगाइए, सिक्स एस में एक इलेक्ट्रॉन आएगा। प्लैटिनम क्योंकि प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में है तो दो इलेक्ट्रॉन्स निकल जाएंगे और अब आपका विन्यास क्या रह जाएगा, प्लैटिनम प्लस टू में five D eight. Five D eight होने पर भी आप देख रहे हैं कि एक भी डी कक्षक खाली नहीं है डी एस पी टू संकरण के लिए, लेकिन क्योंकि साइनाइड एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है इसलिए ये इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग कर देगा और उन आठ इलेक्ट्रॉन्स को सिर्फ चार ही ऑर्बिटल्स में अरेंज कर देगा और एक डी कक्षक इस तरह से वो खाली कर लेगा। और अब एक डी कक्षक, एक एस कक्षक और दो पी कक्षक करके संकरित होकर के और डी एस पी टू संकरण कर लेंगे, वर्गाकार समतलीय ज्यामिति होगी और ये कॉम्प्लेक्स भी प्रतिचुंबकीय होगा। वैसे एक बात मैं आपको बता दूँ कि ये जो स्ट्रॉन्ग लिगेंड और वीक लिगेंड का जो कंसेप्ट है ये सी एफ टी में आएगा। अभी सिर्फ हम आपकी सुविधा और जानकारी के लिए इसको इस तरीके से एक्सप्लेन कर रहे हैं, अदरवाइज वी बी टी ने लिगेंड्स के बारे में किसी तरह की कोई बात नहीं की है। अब हम तीसरे एग्जाम्पल पर आते हैं जिसमें कि कॉपर का साइनाइड कॉम्प्लेक्स है। आपको समझ आ रहा है कि हम सिर्फ मेटल बदल रहे हैं और लिगेंड वही रख रहे हैं, तो इस तरह से मोर और लेस आपका डिस्क्रिप्शन एक सा हो रहा है। सिर्फ प्रैक्टिस के लिए हम अलग-अलग एग्जाम्पल्स ले रहे हैं। तो यहाँ आप देखिए थर्ड जो आपका एग्जाम्पल है उसमें कॉपर है, मेटल आयन और साइनाइड अगेन वही लिगेंड है जो कि स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। और इसी के साथ साथ थर्ड एग्जाम्पल में ही एक और कॉम्प्लेक्स भी लिखा हुआ है, आप साथ में देखिए, कॉपर का टेट्रा अमीन कॉम्प्लेक्स। तो ये भी एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, तो डिस्क्रिप्शन एक सा होगा, इसलिए इनको एक साथ कर लिया है, आप इन्हें अलग-अलग कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम कॉपर का जो साइनाइड कॉम्प्लेक्स है उसमें कॉपर का ऑक्सीकरण अवस्था निकालते हैं, वो आएगा x plus four into minus one is equal to minus two. तो इसलिए थर्ड जो हम एग्जाम्पल ले रहे हैं उसका थर्ड एग्जाम्पल में भी जो पहला वाला कॉम्प्लेक्स है उसमें x की वैल्यू प्लस टू आएगी, यानी कॉपर प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में है। और उसी के नीचे लिखा हुआ है कॉपर का टेट्रा अमीन कॉम्प्लेक्स, इसमें भी जो कॉपर है वो प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था में है। यहाँ ये कैलकुलेट की हुई है इसकी ऑक्सीकरण अवस्था, तो आप देख रहे हैं दोनों में ही कॉपर का ऑक्सीकरण अवस्था एक सा है। कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है three D ten four S one, अगर दो इलेक्ट्रॉन्स इसमें से निकल जाएं तो कॉपर प्लस टू का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आएगा थ्री डी नाइन। इन बॉक्सेस में आपको ये एक्सप्लेन किया हुआ है कि जो कॉपर है उसका थ्री डी के अंदर टेन इलेक्ट्रॉन्स हैं, फोर एस में एक इलेक्ट्रॉन है। कॉपर प्लस टू में क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल गए तो अब थ्री डी में नाइन इलेक्ट्रॉन्स रह गए। लेकिन अभी भी हमें डी एस पी टू संकरण होने के लिए डी, एक डी कक्षक खाली चाहिए और वो यहाँ पर खाली नहीं है। तो इसके लिए ये सजेस्ट किया गया कि जो थ्री डी के अंदर एक इलेक्ट्रॉन जो अयुग्मित आपको यहाँ इस बॉक्स में दिख रहा है वो एक्साइट होकर के कहाँ पहुँच जाए, या तो फोर पी में चला जाए या फोर डी में चला जाए। अब ऐसी स्थिति करने से हमारे पास एक डी कक्षक थ्री डी में खाली हो जाएगा और डी एस पी टू संकरण पॉसिबल है क्योंकि एक डी कक्षक हमने खाली कर लिया है इस इलेक्ट्रॉन को आगे एक्साइट करके। एस फोर, फोर एस कक्षक ऑलरेडी वेकेंट हो गया है और फोर पी भी हमारे पास दो खाली कक्षक हैं, तो इस तरह से डी एस पी टू संकरण जो है वो यहाँ हो जाएगा। और यहाँ ये भी माना जाता है कि ये जो इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर के फोर पी या फोर डी में गया, हायर एनर्जी वाले ऑर्बिटल में गया, इसका नाभि से अट्रैक्शन जो है वो बहुत कम हो गया, और क्योंकि ये अट्रैक्शन कम हो गया तो ये आसानी से इस सिस्टम से रिमूव हो सकता है, और अगर ये रिमूव होगा तो ये कहीं भी जाकर के किसी सिस्टम का अपचयन कर देना चाहिए, जैसा कि कोबाल्ट प्लस टू के केस में होता है। लेकिन ये अपचयन नहीं करता, यानी कि ये जो कॉम्प्लेक्स हैं ये अपचायक नहीं हैं, जबकि कोबाल्ट में जो सिमिलर स्थिति आती है वो कॉम्प्लेक्सेस जो हैं वो अपचायक हैं। तो अब ऐसा क्यों हुआ ये वीबीटी एक्सप्लेन नहीं कर सकता। यहाँ पर एक इसी में एक छोटा सा ब्लॉक बना करके आप देखिए, एक डिस्क्रिप्शन दिया है कि एक साइंटिस्ट हुए हैं हगिन, उन्होंने एक सजेशन अपनी तरफ से और दिया कि थ्री डी से जो एक इलेक्ट्रॉन हम एक्साइट करके फोर पी या फोर डी में ले जा रहे हैं, ऐसा एक्साइटेशन नहीं होता, बल्कि क्या होता है कि जो संकरण हमें स्क्वायर प्लेनर के लिए चाहिए डी एस पी टू, उसकी बजाय संकरण हो जाएगा एस पी टू डी, यानी कि अंदर वाला डी कक्षक आप खाली ही ना करें और उसकी बजाय एक एस कक्षक खाली है, दो पी कक्षक खाली है और बाहर यानी फोर डी में से एक कक्षक काम में आ गया और फोर डी का एक डी कक्षक का, काम में आने के बाद आपको संकरण कौन सा मिलेगा, एस पी टू, ये तो ऑलरेडी वेकेंट है और बाहर वाला डी कक्षक एस पी टू डी संकरण हो जाएगा। और अब ये जो प्रॉब्लम आ रही है कि एक इलेक्ट्रॉन बाहर एक्साइट किया गया और वो इलेक्ट्रॉन जो है वो किसी का अपचयन करना चाहिए, ये अपचयन नहीं करता और कॉपर के ये जो कॉम्प्लेक्सेस हैं ये अपचायक नहीं हैं, वो प्रॉब्लम वहाँ पर सॉल्व हो सकती है। लेकिन वीबीटी इनके बारे में किसी तरह का कोई डिस्क्रिप्शन नहीं देता। ये वीबीटी की एक कमी है जो कि हम लिमिटेशंस वाले लेक्चर में अलग से डिस्कस करेंगे। अब हम नेक्स्ट और लास्ट जो एग्जाम्पल ले रहे हैं वो ले रहे हैं कॉपर के टेट्रा हेलाइड्स वाला जो कॉम्प्लेक्स है, यानी एक्स फोर है, कोई भी इसमें हेलाइड हो सकता है, फ्लोराइड हो सकता है, क्लोराइड हो सकता है और overall charge is minus two. यहाँ आप देख रहे हैं कि कोऑर्डिनेशन नंबर चार है। अगेन हमें ये समझ आता है कि कोऑर्डिनेशन नंबर चार में डी एस पी टू संकरण भी हो सकता है और एस पी थ्री संकरण भी हो सकता है। तो यहाँ ये देखा गया कि कॉपर के जो कॉम्प्लेक्सेस अगर हेलोजन के साथ में बनते हैं तो वो दोनों ज्योमेट्रीज शो करते हैं, एस पी थ्री भी और डी एस पी टू भी। अगर कॉम्प्लेक्स का कलर ऑरेंज है तो उसमें संकरण एस पी थ्री होता है, यानी एस पी थ्री संकरण वाले कॉम्प्लेक्सेस ऑरेंज कलर के होते हैं और डी एस पी टू संकरण वाले कॉम्प्लेक्सेस जो हैं वो येलो कलर के होते हैं। और आपको मालूम है कि जो हैलोजन है वो एक वीक फील्ड लिगेंड है, यानी वहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग संभव नहीं है। तो यहाँ जो कॉपर है उसका हमने ऑक्सीडेशन अवस्था निकाल ली है, जो कि प्लस टू आ रही है, आप यहाँ पर देखिए। और ये जो है अगेन कॉपर जो प्लस टू है उसमें वो डी नाइन विन्यास शो कर। तो अब हम बात कर लेते हैं कि कॉपर के जो हेलाइड्स के साथ बनने वाले कॉम्प्लेक्सेस हैं वो किस तरह से डी एस पी टू और किस तरह से एस पी थ्री संकरण शो करते हैं। मैं उससे पहले आपको बता दूं कि यहाँ पर जो कॉपर प्लस टू का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखा हुआ है उसमें आप थोड़ा करेक्शन कर लीजिए। It is three D nine four S zero, यहाँ लिखा हुआ है three D nine four S one, ये करेक्शन कर लीजिए। तो हमें ये देखना है कि किस तरह से कॉपर का जो कॉम्प्लेक्स है वो हेलाइड के साथ पहले डी एस पी टू संकरण शो करेगा। तो यहाँ आप देखते हैं कि कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है three D ten four S one, तो कॉपर प्लस टू का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आएगा three D nine four S zero, ये करेक्शन आप कीजिए। और कॉपर प्लस टू को हमने बॉक्स में लिखा है, बॉक्स में थ्री डी के अंदर नौ इलेक्ट्रॉन्स आपको दिख रहे हैं, एक इलेक्ट्रॉन अयुग्मित है और ये जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होने की वजह से हमें ये डी कक्षक खाली नहीं मिल रहा है डी एस पी टू संकरण के लिए, इसलिए ये एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर के कहाँ चला जाएगा, फोर पी में। फोर पी में जाने की वजह से ये एक डी कक्षक खाली हो जाएगा और अब डी एस पी टू संकरण संभव है। चार जो लीगेंड्स हैं वो इन चार ऑर्बिटल्स में, एक डी में, एक एस में और दो पी में अपने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करके उपसहसंयोजक बंध बना सकते हैं। साथ ही एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होने की वजह से ये जो कॉम्प्लेक्स है वो कैसा होगा, अनुचुंबकीय होगा। लेकिन अगेन प्रॉब्लम यहाँ भी वही है कि ये जो बाहर जो इलेक्ट्रॉन गया ये सिस्टम में नाभि से वीकली अटैच्ड है, अब तो ये बाहर निकल करके किसी सिस्टम का अपचयन कर सकता है और ये एक अपचायक होना चाहिए, लेकिन ये कॉम्प्लेक्स अपचायक नहीं है, वीबीटी इसको एक्सप्लेन नहीं कर सका। अब हम कॉपर के ही दूसरे कॉम्प्लेक्स की बात कर लें, जिसमें कि वो हमने आपको बताया कि हेलाइड वाला जो कॉम्प्लेक्स है वो टेट्राहेड्रल भी हो सकता है। तो इसको हम कैसे समझ सकते हैं, इसका जो बॉन्डिंग है आप देखिए कॉपर प्लस टू में अगेन हम सीधे इसी पे आ जाएं कॉपर प्लस टू के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पे जो कि थ्री डी नाइन है। अब यहाँ पर एक भी डी कक्षक खाली नहीं है, एस पी थ्री संकरण के लिए हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें एक भी डी कक्षक खाली नहीं चाहिए, तो एक एस कक्षक और तीन पी कक्षक मिल करके संकरित कक्षक बनाएँगे, संकरण होगा sp3 और ये जो चारों संकरित डी कक्षक होंगे इसमें चार जो लीगेंड्स हैं वो अपने अपने lone pair of electron donate करेंगे और उपसहसंयोजक बंध बन जाएगा, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगी, संकरण sp3 होगा और अनुचुंबकत्व एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के करस्पॉन्डिंग होगा। तो इस तरह से हम स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्सेस के लिए VBT को समझ सकते हैं। Thank you.